चलो मीनू चिड़िया, मैं जा रहा हूँ दूसरे जंगल। तुम मिठाई का कारोबार तो संभाल लोगी ना अच्छे से? हाँ हाँ सोनू चिड़े, बेफिक्र होकर जाएँ, मैं संभाल लूँगी सब।
सोनू चेड़ा फिर दूसरे जंगल चला जाता है। मीनू चिड़िया की मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट होती थी, क्योंकि वे देसी घी और खालिस दूध से अपनी मिठाई बनाती थी और इसीलिए सारे पक्षी भी मीनू चिड़िया से ही आकर मिठाई खरीदते थे। दूसरी तरफ़ कालू कौवा अपनी मिठाई की दुकान पर बैठा हर समय मक्खियाँ ही मारता रहता था, क्योंकि उसकी दुकान पर कोई भी ग्राहक नहीं आता था।
कालू जी, सारे पैसे आपने उस मिठाई की दुकान पर ही जाया कर दिए। अगर आपने एक बार, सिर्फ़ एक बार मेरे भाई की बात मान ली होती तो शायद हमारा अपना एक खेत होता। और रानी, अपने भाई को तो रहने ही दो बस, वो लुटेरा है लुटेरा, हर वक्त मुझे लूटने में लगा रहता है। हाँ हाँ कह दो कह दो कालू जी, मैं बुरी हूँ, मेरा भाई, मेरी माँ, हम सब बुरे हैं, आप ही बस अच्छे हो ना। माँ, ये तुमने क्या कर दिया, मेरी शादी किस गरीब कौवे से करा दी।
घर में पैसे न होने की वजह से आए दिन कालू कौवे और रानी कौवे की लड़ाइयाँ होती रहती थीं।
आइए आइए उल्लू सेठ, बताइए बताइए, आपको कौन सी कौन सी और कितने कितने किलो मिठाई चाहिए? मीनू चिड़िया, आज मैं तुम्हें बड़ा ऑर्डर देने आया हूँ। कल मेरी बेटी की शादी है, इसीलिए मुझे 20 किलो मिठाई चाहिए तुमसे।
मीनू चिड़िया इतना बड़ा ऑर्डर सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है।
हाँ बिल्कुल, आप चिंता ना करें उल्लू सेठ, मैं ऐसी मिठाई बनाऊँगी कि सब खाते ही रह जाएँगे।
उल्लू सेठ अपना बड़ा ऑर्डर देकर वहाँ से चला जाता है।
मुझे 20 किलो मिठाई बनानी है, बहुत सारा काम करना है, अभी से ही मिठाई बनाना शुरू कर देती हूँ।
दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा interesting होने वाली है। फिर मीनू चिड़िया अपनी दुकान को बंद करके अपने घर चली जाती है और वे आज से ही बैठी उल्लू सेठ की मिठाई तैयार कर रही थी।
ये तो बस 10 किलो मिठाई बनी है, पर अब तो सामान भी खत्म हो गया। मम्मा, आप मुझे बताओ कितना दूध और कितनी चीनी लेकर आनी है, मैं लेकर आ जाता हूँ। नहीं मारो चिड़े, इतना भारी सामान आप कैसे लाओगे, मैं ही जाऊँगी सामान लेने।
मीनू चिड़िया फिर पैसे लेकर बाहर सामान लेने चली जाती है। तभी रास्ते में पैसे देखकर एक बबलू चोर मीनू चिड़िया के पीछे पड़ जाता है।
मुझे जाने दो, जाने दो मुझे, ये पैसे मेरे बहुत काम के हैं। ओए पागल चिड़िया, पैसे तो होते ही काम के हैं। चलो जल्दी से सारे पैसे मेरे हवाले करो।
चाकू देखकर मीनू चिड़िया बहुत डर जाती है और वे अपने पैसों की पोटली बबलू चोर के हवाले कर देती है। बबलू चोर भी पैसे लूटकर वहां से फौरन ही भाग जाता है।
मेरे पैसे मेरे पैसे लूट लिए। अब मैं सामान कैसे खरीदूँगी? घर में तो और पैसे भी नहीं है। हाय रे, ये क्या हो गया? अब मैं क्या करूँ? कल तक अगर मैंने उल्लू सेठ की 20 किलो मिठाई का ऑर्डर पूरा ना किया तो उल्लू सेठ तो बहुत गुस्सा होगा और दोबारा फिर मुझे कभी इतना बड़ा ऑर्डर भी नहीं देगा।
पीछे बैठा कालू कौवा भी ये सारी बातें सुन रहा था।
अरे वाह वाह, बहुत अच्छा मौका है मीनू चिड़िया के इतने बड़े ऑर्डर को हथियाने का।
कालू कौवा फिर फौरन भागा भागा उल्लू सेठ के पास चला जाता है।
उल्लू सेठ, मीनू चिड़िया आपको कल शाम तक आपकी मिठाई नहीं दे पाएगी, इसीलिए आप अपनी मिठाई का ऑर्डर मुझे दे दो। क्या? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं जानता हूँ मीनू चिड़िया को, वो कल तक मेरा ऑर्डर मुझे बनाकर दे देगी।
तभी मीनू चिड़िया भी वहां पर आ जाती है।
उल्लू सेठ, मैंने आपकी 10 किलो मिठाई बना ली है, पर मैं आपको 20 किलो मिठाई नहीं दे पाऊंगी। माफ कीजिएगा, पर आप मुझसे 10 किलो मिठाई खरीद लें। क्या 10 किलो? अरे बाबा, 10 किलो तो बहुत कम है। मीनू चिड़िया, मुझे तो 20 किलो मिठाई ही चाहिए। हम्म, कालू कौवे, तुम ठीक कह रहे थे, ये ऑर्डर मैं तुम्हें देता हूँ। और हाँ मीनू चिड़िया, तुमने जो 10 किलो मिठाई बनाई है वो भी नहीं चाहिए मुझे, रखो अपने पास। ये आप क्या बोल रहे हैं उल्लू सेठ? 10 किलो मिठाई का मैं क्या करूँगी? कौन खरीदेगा मुझसे इतनी मिठाई? ओ चलो भागो भागो यहाँ से, उल्लू सेठ को परेशान ना करो।
बेचारी मीनू चिड़िया उदास होकर वापस अपने घर पर आ जाती है।
जो ईमानदारी से पैसे कमाए उसके साथ हमेशा गलत ही होता है। एक तरफ तो मेरे पैसे चोरी हो गए और अब इधर मेरी सारी मिठाई भी खराब हो जाएगी। बहुत चालाक है कालू कौवा, कितनी चालाकी से कालू कौवे ने मेरा ऑर्डर अपना बना लिया। यार मम्मा, आप दुखी ना हो, आपको आपकी मेहनत का फल जरूर मिलेगा।
दूसरे दिन सुबह कालू कौवा शादी में मिठाई लेकर पहुंच जाता है। मिठाई आते ही सारे मेहमान पक्षी और कालू कौवा मिठाई खाने लगते हैं, पर कालू कौवे की मिठाई तो इंतहा की बेस्वाद थी। सारे मेहमान पक्षी बस थोड़ी ही मिठाई खाकर गुस्से में छोड़ देते हैं।
अरे बाबा उल्लू सेठ, ये तुम कितनी बेस्वाद मिठाई खिला रहे हो। क्या तुमने ये मिठाई मीनू चिड़िया से नहीं बनवाई? मुझे तो लगता है उल्लू सेठ ने अपने पैसे बचाने के लिए कालू कौवे से मिठाई बनवा ली। ओ यार उल्लू सेठ, अपनी बेटी की शादी में इतनी कंजूसी, थोड़ा शर्म करो यार, मेरा तो पूरा मुंह का स्वाद बिगाड़ दिया।
पक्षियों की इतनी बातें सुनकर उल्लू सेठ को तो बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है।
ओए कालू कौवे, सबके सामने तुमने मेरी नाक कटवा दी, एक पैसा नहीं मिलेगा, चलो भाग जाओ यहाँ से।
ये सुनकर कालू कौवा बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और शर्मिंदा होकर वहां से चला जाता है।
मुझे कुछ करना होगा। अगर मेहमान पक्षी बिना मिठाई खाए चले गए तो मेरी तो बहुत बेइज्जती होगी।
उल्लू सेठ फिर फौरन मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
मीनू चिड़िया, यार मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें बहुत बुरा भला कहा। तुमने जो दस किलो मिठाई मेरे लिए बनाई थी वो मैं तुमसे अभी के अभी खरीदना चाहता हूँ। पर उल्लू सेठ, ऐसा क्या हो गया? आपने तो कालू कौवे से बनवाई थी ना बीस किलो मिठाई।
उल्लू सेठ फिर सारी बात मीनू चिड़िया को बताता है।
ओहो, ये तो बहुत बुरा हुआ। उल्लू सेठ, आप चिंता न करें, मैं आपकी नाक कटने नहीं दूंगी। मैं अभी मिठाई लेकर आती हूँ।
थोड़ी देर में मीनू चिड़िया अपनी वे दस किलो मिठाई लेकर शादी में आ जाती है और जब सभी मेहमान मीनू चिड़िया की वे मीठी मीठी मिठाई खाते हैं तो उनका सारा गुस्सा दूर हो जाता है। इस तरह आज उल्लू सेठ की सब पक्षियों के सामने नाक कटने से बच जाती है। प्यारे दोस्तों, अगर आप सबको ये कहानी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और ऐसी ही कहानियाँ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
मम्मा, मैं बाहर जा रहा हूँ जंगल की सैर करने। नहीं मानो चिड़े, अभी तुम छोटे हो और तुम्हें जंगल का रास्ता भी ठीक से नहीं पता। मम्मा, मैं अपने दोस्तों के साथ जाऊंगा, मुझे जाने दो। हाँ, जैसे तुम्हारे दोस्त तो बहुत बड़े हैं ना। बस कह दिया ना एक बार, कहीं नहीं जाओगे तुम। जब बड़े हो जाओगे तो घूमते रहना पूरे जंगल में।
मानो चिड़ा उदास हो जाता है। फिर अगले दिन सुबह सब बच्चे स्कूल जाते हैं। बच्चों का स्कूल पास में ही था, इसीलिए सब बच्चे साथ जाते थे।
क्या मानो चिड़े, कल हम सब ने तुम्हारा कितना इंतजार किया, पर तुम आए क्यों नहीं? कैसे आता यार तोते, मम्मा ने जाने से मना कर दिया। कहती हैं कि मुझे और मेरे दोस्तों को जंगल का ठीक से नहीं पता, हम खो जाएंगे जंगल में। हाँ, मेरी मम्मा ने भी मुझे यही कहा था, हम उन्हें बहुत छोटे लगते हैं। पता है, मैंने तो कल बहुत जिद की थी, पर मम्मा ने मुझे एक थप्पड़ मार दिया। हाँ ना, हमारे मम्मा पापा कितने बुरे हैं, हमसे जरा प्यार नहीं करते, तभी तो हमें घर में ही कैद रखते हैं। हाँ तो पक्षियों, हम भी जिद्दी हैं, हम तो जंगल की सैर करके ही रहेंगे।
मानो चिड़ा पक्षियों को फिर अपना उपाय बताता है। दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा interesting होने वाली है। शाम हो जाती है, सारे बच्चे मिलकर आपस में खेल रहे थे और सभी माता-पिता अपने बच्चों पर नजर रखे हुए थे।
चलो दोस्तों, हम तेज़ी से उड़कर कहीं दूर भाग जाते हैं और फिर कहीं छुप जाएँगे ताकि हमारे मम्मा पापा हमें ढूंढ ना सकें।
सब बच्चे मानो चिड़े की बात मानते हैं और फिर सब तेज़ी में उड़कर दूर भागने लगते हैं।
अरे वो देखो वो देखो, हमारे बच्चे कहाँ भाग रहे हैं। चलो कालू कौवे जल्दी पीछा करते हैं इनका।
कालू कौवा और मीनू चिड़िया भी बच्चों के पीछे पीछे भागते हैं। कुछ देर बाद सब बच्चे आकर एक जगह पर छुप जाते हैं।
मीनू चिड़िया, बच्चे कहाँ चले गए? अचानक कहाँ गायब हो गए? मुझे लगता है कालू कौवे कि बच्चे कहीं छुप गए हैं और वे ऐसे बाहर नहीं आएँगे। हमें यहाँ से जाने का ड्रामा करना होगा, तभी बाहर आएँगे वो। लगता है मीनू चिड़िया बच्चे इस दिशा में नहीं है। चलो कहीं और चलकर ढूंढते हैं।
ये बात सुनते ही सारे बच्चे झाड़ियों से बाहर निकलते हैं।
पकड़े गए। कहाँ भागे जा रहे थे तुम सब? मना किया है ना कि अकेले जंगल की कोई सैर नहीं करेगा। चलो अपने अपने घर और आइंदा ऐसी हरकत दोबारा मत करना।
वे दोनों सब बच्चों को लेकर वापस चले जाते हैं। दोस्तों, अगर आप सबको इस कहानी का दूसरा भाग देखना है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ।
तो पक्षियों, बस तय रहा कि कल हम सब पक्षी मिलकर दूसरे जंगल बर्फबारी देखने जाएँगे। हाँ हाँ, बर्फबारी देखने का तो बहुत मजा आएगा। हाँ, मैं भी जाऊंगी बर्फबारी देखने, बरसों से अरमान है मेरा जो कल पूरा हो जाएगा। हाँ हाँ माची, क्यों नहीं, आप भी चलिएगा हमारे साथ।
रानी कौवी अपनी सास को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी, वे तो बस मन ही मन सोच रही थी।
ना मुंह में दांत ना पेट में आंत, बुढ़िया को इस उम्र में भी अपने सारे अरमान पूरे करने हैं। ओए रानी, कहाँ खो गई? क्या सोच रही हो कब से? अब तो माची भी जाएंगी हमारे साथ, तो माची के लिए भी भोजन बना लेना तुम। हाँ कालू बेटा, तू इसकी फिक्र ना कर, मैं अपनी बहू को संभाल लूंगी। चलो पक्षियों, अपने अपने घर चलते हैं, फिर कल सुबह सारे पक्षी इसी जगह पर मिलेंगे।
फिर सारे पक्षी अपने अपने घरों को चले जाते हैं।
मानो चिड़े, कल हम दूसरे जंगल जाएंगे, परंतु हाँ, तुम अपनी मम्मा के साथ रहना, क्योंकि बर्फबारी में बहुत ज्यादा खतरा होता है। हाँ हाँ मम्मा, मैं आपके साथ ही रहूंगा, बस जल्दी से कल का दिन आ जाए।
वहीं दूसरी तरफ रानी कौवी की सास भी बहुत ज़्यादा ही खुश थी।
माँ, तुम चिंता न करना, मैं रानी से बोलकर तुम्हारे लिए गर्म पानी करवा दूंगा ताकि आपको ज्यादा ठंड न लगे। रानी, वहाँ जाकर भी तुम्हें मेरी माँ का बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। हाँ कालू जी, आप चिंता ही ना करो, आपकी माँ जी मेरी माँ जी हैं। ठीक है, मैं अब काम पर जा रहा हूँ।
ये कहकर कालू कौवा काम पर चला जाता है।
दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा interesting होने वाली है।
अरे बहू बेटा, मेरे परों में दर्द हो रहा है, जरा अच्छे से दबा दो। एक बार इसका गला ही ना दबा दूं, सुकून आ जाएगा इस बुढ़िया को। क्या मन में बड़बड़ाई जा रही है, आओ आकर मेरा पर दबाओ। नहीं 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 माँ जी, मैं तो बस ये कह रही थी कि अगर आपके परों में ज्यादा दर्द है तो आप ना जाओ, कहीं आपके पर में और ज्यादा दर्द ना हो जाए। ना ना बहू, अगर मैं ना गई तो तुझे भी रुकना पड़ेगा मेरे साथ, तेरी पिकनिक भी खराब हो जाएगी मेरी वजह से।
बस रात हो जाती है। रानी कौवी बहुत ज़्यादा ही परेशान थी।
बस बहुत कर ली मैंने इस बुढ़िया की खिदमत, बहुत शौक है ना इस बुढ़िया को घूमने का। कल की पिकनिक इसकी मौत बनेगी। बस कल मैं इसे बहाने से पहाड़ों की तरफ ले जाऊंगी और इसे धक्का दे दूंगी, जान छूट जाएगी मेरी इस बुढ़िया से। और फिर कालू जी से झूठ मूठ कह दूंगी कि माँ जी का पैर फिसल गया था, जिस कारण वे नीचे गिर गईं।
रानी कौवी इस तरह मन ही मन अपनी सास को मारने की योजना बना रही थी।
अरे क्या अभी तक कालू कौवा नहीं आया? अरे हमें देर हो रही है। अरे आ गया, आ गया मैं मीनू चिड़िया। चलो पक्षियों, अब जल्दी से निकलते हैं, क्योंकि रात तक वापस भी तो आना है ना। रानी, मैं तुमसे एक बार फिर बोल रहा हूँ, माँ जी का बहुत ख्याल रखना, इन्हें कुछ नहीं होना चाहिए। हाँ हाँ कालू जी, आप बेफिक्र हो जाएं, कुछ नहीं होगा इन्हें। चलो पक्षियों, तो आप निकलते हैं सारे।
फिर वे सारे पक्षी दूसरे जंगल की तरफ अपनी पिकनिक मनाने चले जाते हैं। कुछ देर उड़ने के बाद दूसरा जंगल आ जाता है। वहाँ पर तो काफ़ी ज़ोर ज़ोर से बर्फबारी हो रही थी।
हाय रे, कितना सुंदर नजारा है। इस जंगल में तो हर जगह बर्फ ही बर्फ है।
पक्षियों के जंगल में कभी भी बर्फबारी नहीं हुई थी, जिस कारण वे सब पक्षी पहली बार बर्फबारी देखकर बहुत ज़्यादा ही खुश हो रहे थे।
देखो देखो मम्मा, मैंने बर्फ से स्नोमैन बनाया, कितना सुंदर लग रहा है।
आखिरकार आज कालू कौवे की माँ जी का भी काफ़ी पुराना सपना पूरा हो गया था।
माँ जी, यहाँ पर तो बर्फ कुछ भी नहीं है, आप मेरे साथ थोड़ा आगे पहाड़ों की तरफ चलें, वहाँ का नज़ारा तो अति सुंदर है। पहाड़ों की तरफ? अच्छा चलो चलते हैं। अरे अरे माँ जी, कहाँ जा रही हो आप रानी के साथ? बेटा, मैं पहाड़ों की तरफ जा रही हूँ बहू के साथ। अच्छा चलो मैं भी चलता हूँ। अरे नहीं नहीं कालू जी, मैं हूँ ना माँ जी के साथ, मैं इनका ख्याल रख लूंगी अच्छी तरह से।
ये बोलकर रानी कौवी अपनी सास को पहाड़ों की ऊंचाई पर ले जाती है।
अरे वाह बेटा, यहाँ का नज़ारा तो बहुत सुंदर है। क्या बात है इस जंगल की। हम्म अब तेरा खेल खत्म बुढ़िया, अब तुझे मुझसे कोई नहीं बचा सकता। क्या? ये क्या कह रही हो तुम? बहुत परेशान करके रखा था ना तूने मुझे, अब तुझे उसकी सजा मिलेगी।
फिर रानी कौवी एक डोरी से अपनी सास के दोनों पर अच्छी तरह से बाँध देती है और फिर पहाड़ों की ऊंचाई से धक्का दे देती है।
हाय रे, ये क्या हो गया? माँ जी तो नीचे गिर गई।
रानी कौवी की ये आवाज़ सुनकर कालू कौवा भागा भागा पहाड़ों की तरफ़ जाता है।
रानी रानी ये कैसे हो गया? माँ कैसे गिर गई? <laughs> कालू जी, माँ का शायद पैर फिसला और माँ पहाड़ से नीचे गिर गई। हाय रे मेरी माँ, ये क्या हो गया तुम्हारे साथ? मैं तुम्हारा ख्याल नहीं रख पाया। कितनी ज़्यादा खुश थी माँ जी। रानी कभी तुम्हें माँ जी को पहाड़ पर लेकर ही नहीं आना चाहिए था। अरे मुझे क्या पता था कि माँ जी पहाड़ से नीचे गिर जाएँगी।
बस तभी अचानक वहाँ पर एक बड़ा सा बादल आता है।
दुष्ट कहें की छोटी कौवी अपनी बूढ़ी सास को मारकर तुम्हें शर्म नहीं आई? अब तो देख, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा। उस बूढ़ी कौवी का तुझसे बदला लेकर रहूँगा। अरे अरे कौन हो तुम? चले जाओ चले जाओ यहाँ से बादल भाई। पक्षियों, इस रानी कौवी ने ही मारा है अपनी सास को, मैंने खुद देखा है।
ये बात सुनकर कालू कौवा तो गुस्से में आग बगोला हो जाता है और कालू कौवा भी रानी कौवी के दोनों पर रस्सी से बाँध देता है और रानी कौवी को भी पहाड़ की ऊंचाई से धक्का दे देता है। बस इतना भयानक सपना देखते ही रानी कौवी की तो आँख खुल जाती है।
हाय रे, इतना भयानक सपना, मैंने माँ जी को मार दिया तो कालू जी ने भी मुझे उसी तरह मारा। नहीं नहीं रानी, माँ जी तो बहुत मासूम है, मैं उनके साथ ये नहीं कर सकती। अगर मैंने माँ जी को मारा तो मुझे भी ज़रूर सजा मिलेगी।
इतना भयानक सपना देखने के बाद रानी कौवी सुधर जाती है और कल सुबह उठते ही बड़े शौक से अपनी माँ जी के लिए भोजन बना रही थी। थोड़ी देर में वे सारे पक्षी बड़ी खुशी खुशी अपनी पिकनिक मनाने के लिए निकल जाते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आप सबको कहानी पसंद आई तो कमेंट में ज़रूर बताएँ और ऐसी ही कहानियाँ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
जंगल में ठंडी का मौसम चल रहा था। मीनू चिड़िया मजबूत घोंसले बनाकर पक्षियों को बेचती थी और मीनू चिड़िया का कारोबार बहुत अच्छे से चल रहा था।
मीनू चिड़िया, तुम बहुत अच्छी हो। तुम्हारे बनाए हुए घर और घोंसले बहुत मज़बूत होते हैं और तुम्हारे दाम भी एकदम मुनासिब हैं।
हाँ, बुलबुल ठीक कह रही है। मीनू चिड़िया, तुम हम पक्षियों का बहुत ख्याल रखती हो और तुमने कितने सालों से घरों के दाम भी नहीं बढ़ाए।
वो इसीलिए पक्षियों, क्योंकि मैं तुम सबको मुश्किल में नहीं डालना चाहती। मेरा घर तुम सब पक्षी आराम से खरीद लेते हो और मुझे मुनाफा भी अच्छा खासा हो जाता है।
इसी जंगल में कालू कौवा भी रहता था। कालू कौवा काफ़ी आलसी था और कोई काम काज नहीं करता था। रानी कौवी तो कालू कौवे से बहुत परेशान थी।
कालू जी, आपने मुझे बहुत परेशान कर दिया है। मैंने अपने भाई को बुलाया है, अब वही आपको सबक सिखाएंगे। हाँ हाँ, बुला लो बुला लो रानी, मैं तुम्हारे भाई से कोई नहीं डरता।
बस उसी समय वहाँ पर रानी कौवी का भाई आ जाता है।
हाँ भाई, क्या कह रहे हो तुम कालू कौवे? तुम किसी से नहीं डरते?
अरे कौवे भाई, आप यहाँ अचानक कहाँ से आ गए? मैं तो बस रानी से ऐसे ही कह रहा था, मैं तो आपके अलावा किसी से नहीं डरता।
बस बस कालू कौवे, मैंने सब सुन लिया है, परंतु मैं आखिरी बार कहने आया हूँ कि कोई काम धंधा कर लो, वरना मैं रानी कौवी को हमेशा हमेशा के लिए अपने साथ ले जाऊंगा।
हाँ भाई, मैं भी कामचोर कालू जी के साथ बिल्कुल भी नहीं रहना चाहती। ये तुम क्या कह रही हो भाई? मैंने मीनू चिड़िया का कारोबार देखा है। मीनू चिड़िया पक्षियों को मजबूत घर और घोंसले बनाकर देती है। मैं भी यही चाहता हूँ कि मैं भी मीनू चिड़िया की तरह यही कारोबार करूँ। बस आप मुझे लकड़ियाँ दिलवा दें, मैं खूब मेहनत करूँगा और लकड़ियों के पैसे भी मैं आपको लौटा दूंगा।
ठीक है कालू कौवे, लेकिन ये तुम्हारा आखिरी मौका है। मैं तुम्हें लकड़ियाँ खरीद कर दे देता हूँ, परंतु अब से तुम बहुत मेहनत करोगे।
थोड़ी देर के बाद रानी कौवी का भाई कालू कौवे को काफ़ी सारी लकड़ियाँ दिलवा देता है और अब कालू कौवा लकड़ियों के मजबूत घर बनाना शुरू कर देता है। दो दिन गुजर जाते हैं। दो दिन कड़ी मेहनत के बाद कालू कौवे ने अब काफ़ी सारे लकड़ियों के घर बना दिए थे।
अब कल मैं अपने ये सारे घर बेचूंगा और मीनू चिड़िया की तरह बहुत ज्यादा अमीर हो जाऊंगा और फिर रानी कभी भी मुझे छोड़कर कभी नहीं जाएगी।
अगले दिन कालू कौवा पक्षियों को आवाज़ लगाकर उनसे कहता है,
आ जाओ आ जाओ पक्षियों, नए और मजबूत घर खरीद लो, ले जाओ भाई ले जाओ, मजबूत घर ले जाओ।
कालू कौवा काफ़ी देर बैठा रहता है और पक्षियों को आवाज़ें लगाता है, परंतु कोई भी पक्षी कालू कौवे के पास नहीं आता।
ये क्या, मेरे ये घर तो कोई पक्षी खरीदने नहीं आ रहा, ऐसे कैसे चलेगा? अगर मेरी ये मेहनत भी जाया हो गई तो भाई तो रानी कौवी को अपने साथ ले जाएंगे। दिल तो करता है कि रानी कौवी के भाई को इतना मारूं इतना मारूं कि उनका हाल बुरा कर दूं मैं। जब से शादी हुई है मेरी रानी कौवी से, उसके भाई ने मुझे दबा कर रखा हुआ है।
वहीं दूसरी तरफ मीनू चिड़िया के पास तो पक्षियों की भीड़ लगी थी। दूसरे जंगलों के पक्षी भी मीनू चिड़िया के पास आ रहे थे।
मीनू चिड़िया, पता है कालू कौवे ने भी तुम्हारी जैसी घर बेचने की दुकान खोली है, परंतु हम पक्षी तो सिर्फ़ तुम्हारे घर ही खरीदेंगे क्योंकि तुम्हारे घर बहुत ज़्यादा मज़बूत होते हैं।
मीनू चिड़िया, बस तुम जल्दी से मेरे पेड़ पर एक लकड़ियों का पक्का घर बना दो ताकि मैं अपने घर में सुकून से रहूँ।
ठीक है तोते, आज तो मुझे बुलबुल बहन का घर बनाना है, कल मैं पक्का बना दूँगी तुम्हारा घर।
कालू कौवा मीनू चिड़िया के चलते धंधे को देखकर काफी ज्यादा जलता है।
मीनू चिड़िया ने सारे पक्षियों को अपना बनाया हुआ है, जभी तो कोई पक्षी मुझसे मेरे घर नहीं खरीद रहा। मुझे किसी भी तरह सब पक्षियों को अपनी तरफ़ लाना होगा और ये जब ही मुमकिन है जब मीनू चिड़िया अपना कारोबार बंद कर दे। मैं मीनू चिड़िया का ये घर बनाने वाला कारोबार बंद करवा कर ही रहूँगा।
बस फिर क्या था, कालू कौवा बुलबुल के घर के पास जाता है।
ये बुलबुल का घर मीनू चिड़िया ने आज ही बनाया है, अब आएगा मजा।
फिर कालू कौवा बुलबुल के घर में न होने का फायदा उठाकर उस घर पर जोर जोर से उछलता है, जिस कारण वे घर काफी ज्यादा कमजोर हो जाता है।
बस अब ये घर बहुत ज्यादा कमजोर हो गया है, कुछ ही देर में ये घर टूट फूट जाएगा।
ये कहकर कालू कौवा वहां से चला जाता है। कुछ ही देर बाद जब बुलबुल वहां पर आती है तो वे देखती है उसका घर तो नीचे गिर के टूट चुका था और उसके अंडे भी उसी घर के अंदर ही दब चुके थे।
अरे बाप रे बाप, ये क्या हो गया? मैं तो लुट गई, बर्बाद हो गई। मेरे अंडे, ये घर कैसे टूट गया? ये तो नया घर मैंने मीनू चिड़िया से बनवाया था ना, मैं छोड़ूँगी नहीं उसे।
बुलबुल गुस्से में फौरन मीनू चिड़िया के पास जाती है।
मीनू चिड़िया, मेरे पैसे मुझे वापस करो। तुमने मुझे इतना कमजोर घर बना कर दिया कि मेरा घर नीचे गिर के टूट गया और मेरे अंडे भी टूट गए, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वजह से। क्या बुलबुल बहन, ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने तो आपका घर बहुत मजबूत बनाया था, परंतु आप चिंता मत करें, मैं आपका घर दोबारा बना देती हूँ। नहीं मीनू चिड़िया, अब मुझे तुम पर भरोसा नहीं रहा, मैं तुमसे कोई काम नहीं करवाऊंगी, बस तुम मेरे पैसे मुझे वापस करो।
फिर मीनू चिड़िया बुलबुल के पैसे उसे वापस कर देती है। अगले दिन मीनू चिड़िया तोते का घर बनाकर जैसे ही जाती है, कालू कौवा उस घर को भी उछल उछल कर कमजोर कर देता है। तोता बड़ी खुशी खुशी अपने घर को देखने आता है और जैसे ही घर के अंदर जाता है तो वे घर भी टूट कर नीचे गिर जाता है और तोता काफी ज्यादा जख्मी हो जाता है।
अरे मर गया रे, मेरी तो कमर ही टूट गई। अरे मीनू चिड़िया, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। तुमने मेरा घर कितना कमजोर बनाया था कि इतनी जल्दी ही टूट गया मेरा घर।
बस अब इसी तरह कालू कौवा एक एक करके मीनू चिड़िया के सारे ग्राहक खत्म कर देता है।
आओ आओ पक्षियों, एक बार मुझसे मेरे घर तो खरीद कर देखो, मेरे घर बहुत मज़बूत हैं।
सारे पक्षी अब कालू कौवे के पास आते हैं और कालू कौवे के बनाए हुए लकड़ियों के घर खरीदने लगते हैं। मीनू चिड़िया का कारोबार तो अब बिल्कुल ही ख़त्म हो गया था, जिस कारण मीनू चिड़िया काफ़ी ज़्यादा परेशान थी।
ये सब कुछ क्या हो गया? न जाने किसकी नज़र लग गई मेरे कारोबार पर। पहले तो मेरे घर कितने ज़्यादा मज़बूत होते थे और न जाने अब मेरे बनाए हुए घर इतनी जल्दी ही क्यों टूट जाते हैं।
थोड़ी देर के बाद मीनू चिड़िया जंगल के सारे पक्षियों को जमा करती है।
अब क्यों बुलाया है तुमने हमें? मीनू चिड़िया, हम तुम्हारे घर बिल्कुल नहीं खरीदना चाहते।
हाँ मीनू चिड़िया, जल्दी बताओ क्या बात है। हमारे पास इतना फालतू समय नहीं कि हम तुम्हारी फालतू बातें सुने।
अरे अरे पक्षियों, मेरी बात तो सुनो। मुझे लगता है कि मेरे वे घर कोई जानबूझकर तोड़ रहा है, क्योंकि मेरे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ। और मुझे तो कालू कौवे पर शक है, क्योंकि जब से कालू कौवे ने अपना घरों का कारोबार शुरू किया है, मेरे घर जब से टूटने लगे हैं। ज़रूर इन सब के पीछे उस कालू कौवे का ही हाथ है। बस एक बार तुम सब मेरा साथ दो, भले मुझसे घर न बनवाओ। एक बार तोते तुम मुझसे घर बनाने का नाटक करो, मैं छुप कर देखूँगी कि वे घर कैसे टूटता है आखिर।
ठीक है मीनू चिड़िया, अगर तुम कहती हो तो मैं तुम्हारा साथ देने को तैयार हूँ। देखते हैं कि आखिर इसमें गलती किसकी है।
बस फिर अगले दिन मीनू चिड़िया कालू कौवे को दिखाने के लिए एक पेड़ पर घर बना रही थी।
अरे भाई, ये मीनू चिड़िया किस पक्षी का घर बना रही है? जिसका भी हो, मैं तो आज इस घर को तोड़ दूँगा।
शाम होने पर मीनू चिड़िया वे घर बनाकर वहाँ से चली जाती है और सब पक्षी और मीनू चिड़िया छुपकर उस घर पर नज़र रखे हुए थे। बस मीनू चिड़िया के वहाँ से जाते ही कालू कौवा उस घर के पास आता है और उस घर पर ज़ोर ज़ोर से उछलने लगता है। सारे पक्षी ये देखकर कालू कौवे पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं और सारे पक्षी फ़ौरन से कालू कौवे के पास जाते हैं।
बेवकूफ़ कवि, तुम्हें क्या लगा कि मैं बेवकूफ़ हूँ? तुम इस तरह कर करके अपना कारोबार चमका रहे हो। परंतु आज सब पक्षियों ने तुम्हें देख लिया है और आज हम पक्षी तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। हाँ हाँ पक्षियों, आज इस कालू कौवे को छोड़ेंगे नहीं, इसे आज बहुत मारेंगे। चलो मारो इसे।
बस सारे पक्षी अपना अपना गुस्सा कालू कौवे पर निकालने लगते हैं और इस तरह कालू कौवे को अपनी गलती की सज़ा मिल जाती है।